देश अलग, लोग अलग, भाषा अलग, कल्चर अलग, रहन सहन, खाना पीना सब कुछ टोटली अलग, और ऊपर से कोविड का समय हो और उस समय आप किसी दूसरी कंट्री में आते हो जब आपका Pregnancy पीरियड हो और उस समय आपको कुछ भी नहीं पता हो, यहाँ की लैंग्वेज, यहाँ का कल्चर कुछ भी नहीं पता हो और कोविड की वजह से आपको हर जगह अकेले ही जाना हो और आप कुछ भी नहीं जानते हो यहाँ के बारे में। तो सोचिए मैंने क्या कुछ यहाँ उस समय तुरंत आके किसी दूसरी कंट्री में, वो भी Pregnancy के टाइम पे, क्या कुछ फेस किया होगा, कैसे मैनेज किया होगा, यहाँ के डॉक्टर्स कैसे हैं, क्या उनको इंग्लिश आती है या नहीं, और अपॉइंटमेंट कैसे मिलती है, कितना टाइम लगता है, हाउस आर्ट यानी कि फैमिली डॉक्टर बनाना इतना इंपॉर्टेंट क्यों है यहाँ, और यहाँ का जो हेल्थ केयर सिस्टम क्या है, क्या आपका जो पूरा Pregnancy का जो खर्चा आता है वो आपके इंश्योरेंस में कवर होता है, कितने टाइप के इंश्योरेंस होते हैं, और इंडिया से कितना अलग है यहाँ सब, कितना कुछ खर्चा यहाँ आता है और यहाँ कौन कौन से टेस्ट कराने पड़ते हैं। हेलो एंड नमस्ते एवरीवन, मैं हूं निशा चौहान और आपका बहुत स्वागत है मेरे channel Indian Bella in Europe में। आज का जो टॉपिक है उसको स्टार्ट करने से पहले मैं पहले एक डिस्क्लेमर दे दूं कि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूं, मैं कोई नर्स नहीं हूं, मैं कोई Gyno नहीं हूं। बस मैं यहाँ अपना जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस रहा है यहाँ जर्मनी में Pregnancy के दौरान, वो भी कोविड के समय में, वो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये मेरी पहली Pregnancy थी और मैं पहली बार जर्मनी जो है डिपेंडेंट वीज़ा पर आई हुई थी उसी समय, और उस समय सब कुछ बहुत अलग तो यहाँ था ही मेरे लिए स्पेशली, और ऊपर से कोविड सिचुएशन जिससे सभी वाकिफ़ होंगे कैसा माहौल था, कितना डरावना उस समय, और हर जगह जहाँ जाना होता था अकेले मुझे जाना होता था जब मुझे कुछ नहीं पता था, मास्क लगा के, और उस दौरान पूरा लॉकडाउन लगा हुआ था, डॉक्टर्स अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही थी, वैसे भी यहाँ बहुत लेट मिलती है और उस दौरान तो पूछिए मत, मिल ही नहीं रही थी। और अगर फ़ोन करो तो बोलते थे अगर इमरजेंसी है तो आप हॉस्पिटल जाइए, हॉस्पिटल जाने की हिम्मत नहीं होती थी क्योंकि पूरा हॉस्पिटल फुल है और कोविड के दौरान तो किसी की भी हिम्मत नहीं होगी। और यहाँ पे ना हर छोटी छोटी चीज़ों के बहुत रूल होते हैं जो फॉलो करने होते हैं। इंडिया में ऐसा होता है कि स्पेशली जो एक फिजिशियन होता है तो अगर आपको नॉर्मल कोई प्रॉब्लम है तो वो आपको दवाई दे देगा, आप तुरंत जाइए जब भी आपको प्रॉब्लम हो क्लिनिक में और आपको वो तुरंत मेडिसिन दे देंगे। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ जब आपको कोई नॉर्मल प्रॉब्लम होता है तो पहले तो अपॉइंटमेंट नहीं मिलती है, अगर बहुत इमरजेंसी है तो आपको यहाँ पर हॉस्पिटल ही जाना पड़ेगा। तो आते ही सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना हाउस यार्ड यानी कि फैमिली जो डॉक्टर होता है आके ही वहाँ अपना रजिस्ट्रेशन कराना है। यहाँ पर जहाँ जिस एरिया में आप रहते हो तो उस एरिया के नियर में गूगल पे सर्च करके हाउस यार्ड डाल के आप देखिए, वहाँ पर आप जाइए, वहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन कराइए, अपने जो मेडिकल हिस्ट्री है या नहीं है जो भी है आप वहाँ दिखाइए, बताइए। तो यहाँ पर आकर अगर आपको जो भी प्रॉब्लम होती है लाइक पेट में दर्द या गले में या कोल्ड वगैरह, तो सबसे पहले आपको हाउस यार्ड के पास जाना है। अगर आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है तो आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, आपको जल्दी अपॉइंटमेंट मिल जाएगी, या फिर आप डायरेक्टली भी जा सकते हैं अगर आप वहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, क्योंकि वो अब आपका हाउस आर्ट यानी कि फैमिली डॉक्टर है, उसके पास सारी आपकी इन्फॉर्मेशन है, आपकी सारी मेडिकल हिस्ट्री है, तो आप वहाँ जा सकते हैं। और अगर आपके कान में दर्द है, पेट में दर्द है या कुछ भी है, तो सबसे पहले आपको फैमिली डॉक्टर के पास जाना है। वो आपको चेक करेगा, उसको लगेगा कि हाँ कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम है, वो नहीं देख सकता है, तो वो आपको उस डॉक्टर के पास रेफ़र करेगा। I mean उस स्पेशलिस्ट, जैसे गले का है तो गले के डॉक्टर के पास या पेट के डॉक्टर के पास आपको रेफ़र करेगा, एक रिसिप्ट लिख के देगा जिसे लेकर ही आपको उस स्पेशलिस्ट के पास जाना है। तो यहाँ पर कुछ ऐसे रूल्स हैं जिनको फॉलो करना पड़ता है, तो थोड़ा डिफिकल्ट होता है नए लोगों के लिए, हम जैसे लोगों के लिए जो दूसरी कंट्री से आते हैं, और क्योंकि हमें इतने सारे रूल्स पता नहीं होते हैं। इंडिया में तो हमारी आदत है कि हम डायरेक्टली, हमें जब जो प्रॉब्लम होती है हम तुरंत चले जाते हैं कि हाँ यहाँ पास में डॉक्टर है, चलिए यहाँ पर तुरंत हम चले जाते हैं और वो चेक कर देगा और आपको बता देगा, दवाई दे देगा। यहाँ पे जनरली आपको एकदम से छोटी मोटी बीमारी के लिए कोई मेडिसिन भी नहीं देगा, बस वो ये अगर आपको कोई छोटा मोटा कोल्ड है या प्रॉब्लम है तो कोई मेडिसिन नहीं देगा, बस ये कहेंगे कि ग्रीन टी पियो, अपना ख्याल रखो अच्छे से, थोड़ा प्रॉपर, बस चेक करके कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस इतना। कोई किसी छोटी मोटी बीमारी के लिए यहाँ आपको मेडिसिन नहीं मिलेगी। तो इसलिए मैंने बोला कि जब आप इंडिया से आएँ तो अपने साथ जो बेसिक जो मेडिसिन होती हैं उसको लेकर आएँ, जैसे कि पैरासीटामोल या कोल्ड का या विक्स वगैरह, वो अपने साथ लेकर आएँ, क्योंकि यहाँ डॉक्टर प्रिस्क्राइब नहीं करते हैं छोटी मोटी बीमारियों के लिए मेडिसिन। सो चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत सारी बातें आपको मैंने बता दी हैं क्योंकि इन सब चीज़ों को जानना भी बहुत ज़रूरी है। मुझे नहीं पता था ये सब पहले, लेकिन अब मुझे जब मेरे एक्सपीरियंस से मुझे चीज़ें पता चली हैं तो मुझे लगा कि अगर आप जो भी मेरा वीडियो देखें तो जो जर्मनी आना चाह रहे हों उन्हें ये चीज़ें पता हो तो वो ईजिली ये सब चीज़ें यहाँ आते ही कर लें। सबसे पहले अपने लिए फैमिली डॉक्टर ढूंढें, बच्चे के लिए बच्चे का डॉक्टर ढूंढें, वहाँ रजिस्ट्रेशन कराएं ताकि आगे चल के कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप तुरंत वहाँ डायरेक्टली फ़ोन करके आपको जल्दी अपॉइंटमेंट मिल जाएगी और आप जा सकते हैं और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये काम ज़रूर करिएगा। चलिए मैंने बहुत सारी चीज़ें बता दी हैं क्योंकि बहुत ज़रूरी था। आगे बढ़ते हैं। जैसे कि मैं Pregnancy की बात कर रही थी कि मैंने यहाँ क्या क्या फेस किया। तो जब मैं यहाँ आई, यहाँ Pregnancy के टाइम, तो मैंने आते ही गायनोकोलॉजिस्ट सर्च किया गूगल पर। मुझे काफ़ी सारे ऑप्शंस गूगल पर दिखे। मैंने स्पेशली इंग्लिश स्पीकिंग Gyno को ढूंढा, काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखे। मैंने फ़ोन किए, लेकिन Covid के टाइम पे बहुत सारे फ़ोन पिक नहीं किए गए, ऑफ जा रहे थे, बंद थे, और अपॉइंटमेंट देने से हर कोई मना कर रहा था कि फुल है, मतलब क्योंकि कम ही लोगों को ले रहे थे उस दौरान, तो अपॉइंटमेंट कोई दे ही नहीं रहा था। मैंने बहुत रिक्वेस्ट किया फ़ोन पे, अपॉइंटमेंट नहीं मिली। उसके बाद फिर यहाँ पर क्या होता है कि बहुत सारे फेसबुक ग्रुप हैं, बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप हैं, लेकिन व्हाट्सएप पर तो डायरेक्टली नहीं जा सकते, लेकिन हाँ फेसबुक पे आप सर्च कर सकते हैं। जैसे आप जिस सिटी में रह रहे हो वहाँ पर सर्च कर सकते हैं, Indians in Frankfurt, womens in Frankfurt, mothers in Frankfurt, तो Indian mothers in here. So ऐसे काफ़ी सारे ग्रुप हैं जहाँ पर आप स्पेशली आपकी कोई प्रॉब्लम है या आप कुछ भी पूछना चाहते हो, कोई भी चीज़ कि डॉक्टर कैसे मिल सकते हैं, Gyno कैसे मिल सकती है, अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही है तो क्या करना चाहिए, क्या हॉस्पिटल जाना चाहिए इस समय, क्या जो भी आपके क्वेश्चंस हैं आप वहाँ पूछ सकते हैं। तो वहाँ पर ऐसे बहुत सारे वुमेन ग्रुप हैं जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वुमेन ही हैं जिनका बहुत एक्सपीरियंस है, सालों से यहाँ रह रही हैं, तो वो आपको बहुत हेल्प करती हैं। मुझे तो बहुत हेल्प की और सभी को अपने सारे क्वेश्चंस के आंसर्स यहाँ मिल जाते हैं। सोशल साइट पे जो औरतें हैं एक दूसरे की बहुत हेल्प करते हैं हम लोग आपस में। तो वहाँ पर जाकर मैंने पूछा जो मेरे क्वेश्चंस थे कि मुझे इंग्लिश स्पीकिंग Gyno नहीं मिल रही है, कौन है यहाँ पर बेस्ट इंग्लिश स्पीकिंग Gyno. तो वहाँ पर काफ़ी सारे लोगों ने मुझे मेरी एरिया के नियर वगैरह जो भी है वहाँ पर मुझे एड्रेस दिया, बताया कि यहाँ पर ऐसे सर्च करो, ऐसे बोलो, ऐसे करके तुम्हें मिल जाएगी, थोड़ा टाइम लगेगा पर अभी कोविड की वजह से तो ये इंग्लिश स्पीकिंग अच्छा, मतलब अच्छा बोलती है, अच्छा इंग्लिश इसको आती है, यहाँ पर सर्च करो, अच्छी Gyno है। तो फिर मैंने वहाँ से एड्रेस लेके, फ़ोन नंबर लेके कॉल किया। एक दो बार कॉल नहीं लगा, जब फाइनली कॉल लगा Gyno के पास तो मैंने बोला, वहाँ पर मेरे हस्बैंड को जर्मन आती है तो उन्होंने बात की। तो पहले तो उन्होंने नहीं बोला, फिर उसके बाद काफ़ी रिक्वेस्ट किया, उसके बाद उन्होंने 2 महीने बाद की मुझे अपॉइंटमेंट दी Gyno की तरफ से। 2 महीने की बाद की अपॉइंटमेंट मिली। पर प्रॉब्लम क्या थी कि मेरी पहली Pregnancy थी तो हमें कुछ पता नहीं था उसके बारे में, और उससे पहले भी मैं कभी Gyno से नहीं मिली थी, डॉक्टर से नहीं मिली थी, तो कोई आइडिया नहीं था कि एक होता है ना कि क्या करें अब, इसके बाद क्या होगा, क्या पता कोई मेडिसिन खानी होती है, कोई folic acid कितना लूँ कितना नहीं लूँ, कोई आइडिया नहीं था। और क्या विटामिन क्या खाना चाहिए, क्या एक्सरसाइज करना चाहिए, क्योंकि एक एक्साइटमेंट लेवल होता है, एक सोचना, एक थोड़ा डर भी होता है कि पहली Pregnancy है, कैसे करना चाहिए क्या नहीं, तो कोई आइडिया नहीं था। तो लग रहा था कि यार डॉक्टर कैसे भी अपॉइंटमेंट जल्दी मिल जाए। पर लकली मेरे साथ एक चीज़ बेस्ट थी कि यहाँ पर जो मेरे हस्बैंड है पहले से ही रह रहे थे तो उनके फैमिली डॉक्टर भी थे, तो उन्होंने मेरा आते ही रजिस्ट्रेशन वहाँ करा दिया था। तो वहाँ पर मुझे जो फैमिली डॉक्टर है उनकी अपॉइंटमेंट जल्दी मिल गई। फिर मैं वहाँ पर गई तो फैमिली डॉक्टर ने मेरे सारे चेकअप किए। उसने जो भी है उसने सबसे पहले मुझसे यही क्वेश्चन किया कि आपने बेबी मतलब Pregnancy प्लान करने से पहले क्या आप किसी गायनोकोलॉजिस्ट से मिले इंडिया में या कहीं भी। तो मैंने उसको बोला नहीं। तो उसने मुझे सलाह दी कि जब भी आप Pregnancy प्लान करें तो उससे कम से कम 3 से 4 महीने पहले अपने गायनोकोलॉजिस्ट को अपने आप को दिखाओ कि आप में कोई कमी तो नहीं है, अपना ब्लड टेस्ट कराओ, thyroid टेस्ट कराओ, I mean infection, कोई बॉडी में कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, अपना वो टेस्ट कराओ, विटामिन टेस्ट कराओ, बॉडी में कोई विटामिन की किसी चीज़ की कमी तो नहीं है। क्योंकि जब आप प्रॉपर तरीके से हेल्दी हो तभी आप बेबी प्लान करें, जब आपकी बॉडी में कोई इन्फेक्शन ना हो, आप बिल्कुल फिट हो, हेल्दी हो, किसी विटामिन की कमी ना हो। क्योंकि जब आप बेबी प्लान करेंगे उसके बाद जब आप कंसीव करते हैं तो बहुत सारे आपको प्रॉब्लम, अगर आपकी बॉडी में कोई कमी होगी तो बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है और बेबी को भी हो सकती है। तो उसने मुझे सलाह दी कि हमेशा जब भी प्लान करें तो 3 महीने पहले कम से कम अपने गायनेकोलॉजिस्ट को ज़रूर दिखाएं। तो ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा आगे की Pregnancy में। तो उसके बाद उसने मेरे टेस्ट किए, उसने मेरा सबसे पहले thyroid टेस्ट किया, विटामिन टेस्ट किया, मतलब एक ब्लड टेस्ट लिया, उसी में उसने वो thyroid इन्फेक्शन, बॉडी में कोई किसी चीज़ की कमी नहीं है, उसने किया।
उसके बाद उसने मुझे बताया कि thyroid की कमी, मतलब thyroid का प्रॉब्लम था, तो और thyroid का प्रॉब्लम आजकल 80% वुमेन को thyroid का प्रॉब्लम है, चाहे वो प्रेग्नेंट हो चाहे ना हो, नॉर्मल है। लेकिन हाँ, Pregnancy के दौरान जो thyroid होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाता है, और क्योंकि हार्मोनल चेंज होते हैं और उस दौरान thyroid को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी होता है। उसी दौरान नहीं, पहले भी टाइम से उसका इलाज नहीं कराया या मेड नहीं ली तो बच्चे को खतरा हो सकता है, मिसकैरेज भी हो सकता है। तो thyroid तो पहले से ही चेक कराना ही चाहिए, भले आप प्रेग्नेंट हो या ना हो, पहले से आपको दिखाते रहना चाहिए। तो मेरा थोड़ा सा बढ़ा हुआ था, ज़्यादा नहीं, तो डॉक्टर ने तुरंत मेडिसिन शुरू किया। एक छोटी सी मेडिसिन होती है कुछ mg की, तो वो आपको सुबह खाली पेट खानी होती है। तो आपको कितना thyroid है उसके अकॉर्डिंग डॉक्टर आपको वो मेडिसिन देता है। और हाँ, एक चीज़ ज़रूर याद रखिएगा कि एक भी दिन मिस मत करिए thyroid की जो मेडिसिन है। और खाली पेट सुबह जब आप उठें तो तुरंत उस गोली को लीजिए और उसके 1 घंटे बाद कोई भी खाना वगैरह है वो खाइए। और thyroid जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, और जब आपको वो प्रॉब्लम हो जाती है तो वो thyroid की जो एक दवाई होती है वो आपको हमेशा खानी होती है, भले ही आपका thyroid बैलेंस है तब भी, और अगर नहीं है तो डॉक्टर आपको बढ़ा के देगा, जो mg है उसको बढ़ा के देगा, लेकिन वो जो मेडिसिन है वो आपको खानी ही पड़ेगी। ऐसा नहीं कि जब आपका thyroid बैलेंस हो गया तो आप सोचें कि उस मेडिसिन को आप छोड़ दें क्योंकि आपका thyroid अब नॉर्मल है, ठीक है, ऐसा नहीं है। क्योंकि अगर आपने वो मेडिसिन छोड़ी, क्योंकि मेरे साथ ऐसा हो चुका है कि अगर आपने वो thyroid की मेडिसिन खाना छोड़ दिया है सोच के कि आप ठीक हो, बैलेंस में है, तो अगेन जो आपका thyroid है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि दवाई खाने से ही आपकी जो thyroid है वो बैलेंस है। और हाँ, जब आप पहली बार thyroid चेक कराते हैं और जब आप पहली बार thyroid चेक कराते हैं तो पहली बार जब डॉक्टर इतना thyroid है तो उसके अकॉर्डिंग दवाई देता है, लेकिन हाँ, हर 2 महीने में आपको अपना thyroid जो है चेक कराना है, क्योंकि कभी कभी होता है कि उतनी mg से आपका जो thyroid है वो बैलेंस नहीं हो रहा है, तो 2 महीने बाद आप चेक कराएं, अगर आपका thyroid बैलेंस है तभी आप उस जो जितनी mg की खा रहे हैं वो कंटिन्यू कर सकते हैं दवाई। अगर आपका नहीं बैलेंस हो रहा है तो वो डॉक्टर आपको थोड़ा और mg बढ़ा के देगा, तो 2-3 महीने बाद ही आपका मतलब क्लियर आउट होता है कि आपको कितनी मेडिसिन, मतलब कितने mg की जो मेडिसिन है thyroid की कंटिन्यू करनी है। तो जब आप पहली बार चेक कराते हैं thyroid तो उसके 2 महीने बाद अगेन thyroid टेस्ट कराएं, ताकि आपकी मेडिसिन आप सही खा रहे हो mg की कि नहीं, तो अगर आपका उस मेडिसिन खाने से जो thyroid है बैलेंस है कि नहीं ये आपको पता हो। तो thyroid की मेडिसिन तो हमेशा खानी है और चेक भी कराते रहना है। और Pregnancy के टाइम तो ड्यूरिंग Pregnancy के टाइम तो आपको एवरी 2 या 3 महीने में आपको thyroid चेक कराना ही कराना है, क्योंकि वो अप डाउन होता रहता है और आपकी मेडिसिन आपको काम कर रही है, बढ़ाने की नीड तो नहीं है thyroid की मेडिसिन, तो वो चेक करानी है। और ये भी बोला फैमिली डॉक्टर ने कि 3 महीने पहले से ही folic acid लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और यहाँ जर्मनी में बिना प्रिस्क्रिप्शन के folic acid जो है मिल जाती है, एक विटामिन ही होती है एक तरीके से। यहाँ 3-4 पार्ट्स में डिवाइडेड होती है folic acid. एक फेमिबियन 0, जो कि Pregnancy के 3 महीने पहले से खानी होती है। फिर जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो फेमिबियन 1 खानी होती है, then during pregnancy Femibion 2 and then after pregnancy Femibion 3 खानी होती है। तो कुछ इस तरीके से पार्ट्स डिवाइडेड है। और भी तरह के फॉलिक एसिड यहाँ पर मिलते हैं, लेकिन जो फेमिबियन है वो बहुत बेस्ट है। मैं यहाँ कुछ उसके बारे में वो ऐड नहीं कर रही हूँ, पर सीरियसली फेमिबियन बहुत बेस्ट है। और फॉलिक एसिड खाने का ना बहुत फ़ायदा होता है। फॉलिक एसिड जब आप लेते हैं, क्योंकि आप जनरली सब्जी या फलों से उतना फॉलिक एसिड या जितनी आपकी बॉडी को नीड होती है फॉलिक एसिड की, आप उतना उन सब्जियों फलों से आप उतना नहीं ले पाते हो। और जब आप प्रेग्नेंट होते हो उस दौरान तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उस दौरान आपको बहुत ज़्यादा नीड होती है, तो वो आप उतना विटामिन उन चीज़ों से नहीं मिल पाता है। तो बहुत ज़रूरी होता है कि आप अलग से जो फॉलिक एसिड की जो दवाई आती है वो लें, रोज़ाना लें, ताकि आपकी जो बॉडी है आप हेल्दी रहें। क्योंकि अगर आप फॉलिक एसिड नहीं लेंगे तो आपको हो सकता है कि काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो, लाइक वॉमिटिंग, टायर्डनेस और बहुत अजीब सा लगना, सर में दर्द होना, क्योंकि आपकी बॉडी के अंदर अंदर विटामिन की कमी है और आपको उस टाइम नीड है विटामिन की ज़्यादा, I mean folic acid की। तो ये आपको उस समय इस चीज़ की प्रॉब्लम्स होती है। अगर आप फॉलिक एसिड खाते हैं तो आपको ये कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मुझे Pregnancy के दौरान कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी, लाइक मैं शुरू से ही मैं मतलब हेल्दी थी, मैंने सारे चेकअप्स कराए, उसके बाद जो विटामिन जो फॉलिक एसिड है वो मैं कंटिन्यू ले रही थी। फॉलिक एसिड जो है विटामिन B9 B12 होता है, विटामिन B होता है, वो फलों और सब्जियों में भी होता है, लेकिन हम उतना नहीं खा पाते हैं जितनी हमें हमारी बॉडी को Pregnancy के दौरान नीड होती है। तो इसीलिए डॉक्टर हमें कहता है कि आप अलग से जो फॉलिक एसिड की जो दवाई आती है वो खाएं, और वो आप अपने डॉक्टर अपनी Gyno से पूछ के ही खाएं कि आपको कितनी mg की जो दवाई है, मतलब जो फॉलिक एसिड है वो लेनी है उस दौरान, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में कितना खाना है, सेकंड में कितना खाना है, आप पूछ के लें। यहाँ जर्मनी में तो बिना प्रिस्क्रिप्शन के वो पार्ट्स डिवाइडेड हैं, जैसे मैंने बताया, आप जाके वो ले सकते हैं। जैसे फॉलिक एसिड 0, 1, 2, 3, तो आप उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो यहाँ वो ईजिली मिल जाती है। और बाकी आप अपने डॉक्टर से पूछ के खाएँ तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और कम भी नहीं होना चाहिए। डॉक्टर आपको सही से बताएगा कि आप कितना फॉलिक एसिड, Gyno आपकी बताएगी कि कितना खाना है। तो फॉलिक एसिड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो उस दौरान जो फॉलिक एसिड है वो रेड ब्लड सेल्स बनाता है, जो आपकी बॉडी में जो रक्त कोशिकाएं हैं जिसे हिंदी में कहते हैं, उसका संचार करता है। तो आप मतलब हेल्दी रहते हैं उससे, क्योंकि और साथ ही जो आपका बेबी होता है उसके जो डेवलपमेंट है बहुत अच्छे से होता है। वो काफ़ी मुझे उतना मेडिकल के बारे में नहीं पता है, तो जितना मुझे पता है मैं वो बता रही हूँ। तो आपका बेबी हेल्दी रहता है, उसका जो डेवलपमेंट हो रहा होता है फिजिकली मेंटली, उसकी जो ग्रोथ हो रही होती है वो बहुत अच्छे से होती है। अगर आपकी बॉडी में फॉलिक एसिड की कमी होती है तो हो सकता है आपके बच्चे का जो डेवलपमेंट है, जो मेंटली फिजिकली जो डेवलपमेंट है उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाए या कुछ कमी आ जाए। तो फॉलिक एसिड बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो उस चीज़ को ज़रूर लेना। और आप गूगल पे जाके भी पढ़ सकते हैं फॉलिक एसिड के बारे में और अपने Gyno से पूछ सकते हैं। लेकिन हाँ, फॉलिक एसिड ज़रूर लीजिएगा।
3 महीने पहले से ही कंसीव कर रहे हो जब बच्चे को, तो उससे पहले से ही और एंड तक ज़रूर खाएं फॉलिक एसिड। आप नॉर्मली भी फॉलिक एसिड ले सकते हैं, तो फॉलिक एसिड बॉडी के लिए बहुत सही होता है। Pregnancy के बाद जब आपका बेबी हो जाता है उसके बाद भी 1-2 महीने तक खाएँ, क्योंकि आप ब्रेस्ट फीडिंग करवाते हैं बच्चे को और आपकी बॉडी को उस समय बहुत नीड होती है विटामिन्स की, तो उसके बाद तक 1-2 महीने बाद तक फॉलिक एसिड खाएँ तो आपको कोई बैक पेन या हेडेक या कोई पेन नहीं होगा। क्योंकि मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ, मेरे साथ तो भाई यही हुआ है, मैंने शुरू से ही जो फॉलिक एसिड है खाई है और मुझे कोई उल्टी, थकावट या कुछ भी ऐसा नहीं लगा। इवन मैं सारी एक्सरसाइज करती थी, सारा काम करती थी। यहाँ जर्मनी में आपको कोई हेल्पर नहीं मिलता है इंडिया की तरह, या फिर मेरी कोई फैमिली नहीं थी Pregnancy में भी, Pregnancy के बाद भी कोई मेरी हेल्प के लिए नहीं था। और मेरी नॉर्मल डिलीवरी हुई थी और उसके बाद मेरा नॉर्मल काम जो है वो करने लगी थी। तो मतलब एक तरीके से अगर आपकी बॉडी हेल्दी होती है, आप हेल्दी खाते हैं, आप फुल रहते हैं, I mean exercise करते हैं, काम करते हैं और फॉलिक एसिड I mean जो मेडिसिन हैं वो खाते हैं, तो अगर आप फिट रहते हैं और आप प्रॉपर डाइट ले रहे होते हैं, प्रॉपर चीज़ें खा रहे होते हैं जो आपकी बॉडी को नीड होती है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी Pregnancy के दौरान। ना आपको वॉमिटिंग होगी, ना आपका जी मचलाएगा, ना आपको घबराहट होगी, ना आपको थकावट होगी, आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं लगेगा कि मतलब ऐसा फील नहीं होगा कि अरे हम प्रेग्नेंट हैं, थके हुए हैं, सर में दर्द है, ऐसा कुछ कुछ मुझे नहीं लगा। जैसे सबकी बॉडी अलग अलग होती है, सभी वुमेन के सबके अपने अपने एक्सपीरियंसेस अलग होते हैं, तो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ और जो मुझे यहाँ डॉक्टर ने बताया उस दौरान वो मैं शेयर कर रही हूँ। अगर आप सही मात्रा में सही फॉलिक एसिड जितना आपको नीड होता है, आपको उतना फॉलिक एसिड, उतने विटामिन आपकी बॉडी में उस समय मिल रहे हैं, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये मुझसे डॉक्टर ने बोला था और मैं उतना ही खा रही थी। और प्रॉपर आप अच्छे से खाना पीना खा रहे हैं, अपनी मेडिसिन भी ले रहे हैं, जो जो आपको मेडिसिन डॉक्टर ने बोली है, लाइक फॉलिक एसिड ही था मेरा उस टाइम पे खाने का। तो आयरन, अगर आप आयरन का चेकअप करा रहे हैं बीच बीच में, हर दूसरे तीसरे महीने आप अपनी बॉडी का चेकअप करा रहे हैं, आयरन चेकअप करा रहे हैं, अगर आपकी बॉडी में आयरन की कमी नहीं है, thyroid आपका परफेक्ट है, कोई विटामिन की कमी नहीं है, कोई इन्फेक्शन नहीं है, कोई वायरस नहीं है, तो आपकी बॉडी में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप भी हेल्दी रहेंगे और आपका जो बच्चा है वो भी हेल्दी रहेगा। तो मतलब ये बहुत ज़रूरी होता है अपने आप को कि आप हेल्दी रहें ताकि आपका बच्चा जो है हेल्दी रहे। तो ये जो वीडियो है ये स्टार्टिंग का ही है, ये फर्स्ट पार्ट है वीडियो का। इसमें जो मेरे स्टार्टिंग का जो एक्सपीरियंस था वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप और भी ऐसे वीडियो जानना चाहते हैं, एक्सपीरियंस मेरा जो आगे का रहा है वो जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करके पूछिए मुझसे, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। और हाँ, ये फर्स्ट पार्ट था, अभी मेरा आगे आगे जो first trimester, second trimester, after delivery जो एक्सपीरियंस यहाँ पर रहा है, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत आपके काम आएंगी, बहुत इंपॉर्टेंट है स्पेशली प्रेग्नेंट वुमेन के लिए। तो I hope at the end आपको वीडियो पसंद आया होगा और कुछ भी जानना हो अगेन आप कमेंट में पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले पार्ट में, सेकंड पार्ट में। उसके बाद मैं फर्स्ट ट्राइमेस्टर में क्या टेस्ट कराए गए, उसके बाद क्या क्या हुआ, वो सब मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।